हेलो गाइस वेलकम तो मैं चैनल यूजिक डेवलोपर एंड आज के इस वीडियो में मैं आपको बता हूंगा कि कैलकुलेटर वेब सर्विस किस तरह बनाते हैं जावा में बाइ यूजिंग नेट बिन्स आये स्टार्ट करते है उससे पहले ने आपको बता दूँ कि अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया य जल्दी सब्सक्राइब कर लिजी क्यावा डोट नेट पाइतन एंड रहते हैं तो अलगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया को भी दबा दीजिए औक तो में जाना है निए प्रोजेक्ट एंड जावा वेब वेब अप्लिकेशन को सेलेक्ट करना है अब हमें इसे एक नाम देना है तो हम कैलकुलेटर वेब सर्विस क्रेट कर रहे है ऊब हुआ जाओ सब्सक्राइब करें नाम देने के बाद पूनेक्ट पे क्लिक करना है सर्वर आपको ग्लास फिशी से रिक नाए अगर आपको ख्लाश्विस सर्वर नहीं दिख रहे तो आप इंपले अड में जाकर यहां से सेलेक्ट कर सकते घ्लास फीश सर्वर ओके तो यह इसना पर श्राइब सेलेक्स करना है और कोई भी फ्रेम्वोग सेलेक्ट नहीं करना है क्या है तो आपको सिंप्ली फिनिस्ट पर क्लिक करना है यहां पर हमारा केल्कुलेटर वेप सर्विस नाम का प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुगा इसे बसे और आप देख सकते कि इसमें व फोल्डर है वेब पेजे पैकेज लाइबरी और कॉन्फिग्रेशन फाइल अब हमें इसमें एक वेब सर्विस फाइल करेंगे चर्ड़ करने है उसके लिए प्रोजेक को रैट क्लिक किजिए नियूमे जाकर वेब सर्विस फाइल को सेलेक्ट किजिए एंड इसे एक नाम दी क्यांक लिए कि आपको फिनिस पर क्लिक करना है एक और फोल्डर क्रेइट में वेब सर्विस नाम से तब को इसे ओपन करना है और आप इसमें देख सकते हमारी एक वेब सर्विस की फाइल यहां पर है इसमें सेंप्ली एक मेठड बना हुए है they always जो है hello, okay, जो return करता है, एक test hello, so simply हमें इसे हटा देना है, because हमें इसे अभी जरूत नहीं है, so हमें बेसिक, अब हमें यहाँ पर एक method create करना है, जो user से दो values लेगा, और उन्हें add करके, उनका sum return कराएगा, so आइए method create करने के लिए, आप calculator को select कीजिए, right click करके, add operation पे click कीजिए and अब हमें operation का नाम देना है, basically हम एक method बना रहे है, so मैं इसे नाम दे जता हूं, get number, हम user से number लेंगे, जिसका return type होगा, int, okay, return type int होगा, और हम user से दो number लेंगे, मतलब दो parameter लेंगे, so हमें दो parameter यहाँ पर define करने होगे, so add कीजिए, first parameter num1, and जो int type का होगा, because number ले रहे हम तो int type का होगा, and second parameter num2, जिसका type भी होगा, int, okay, int, यह होने के बाद, आपको ok पर click करना है, हमने एक method बना लिया, उसका return type दे दिया, and दो parameter बना लिया, जो user, enter करेगा, अब आपको simply ok पर click करना है, ok पर click करने के बाद, आपका method create होगा, यहाँ पर get number, okay, जिसमें user से हम दो value ले रहे हैं, num1, and num2, जो है int type का, और इसे हटा देना, because अभी हमें इसे जरुरूत नहीं है, so अब हम user के दोनों number को add करना है, so हमें num1, and num2 को add करना है, और return कराना है, उसका sum, तो हम एक variable create कर लेते हैं, जिसमें हम दोनों का sum store करेंगे, so num1 plus num2, and हम इस sum को return करा देंगे, चुकि हमार return type int है, इसलिए हमने sum को int type का बनाया है, अगर हम return type float लेते, तो हमें sum को float type का बनाना होता, ok, so यह हमारी calculator web service create हो गई है, अब हम इसे अपने project को deploy clean and build करना है, जिससे हमें हमारे project में errors के बारे में पाता चलेगा, so मैंने clean and build किया, so build हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते calculator web service, so build हो चुका है, और यहाँ पर आगा build successful, build करने के बाद आपको अपने project को deploy करना है, so deploy पर क्लिक किजिए, and यहाँ पर deploy भी हो चुका है, build successful, deploy होने के बाद हम अपने web service को test करेंगे, कि और प्रॉफरली वग कर रहा है या नहीं, उसके लिए आप calculator को से रहे करना है, and test web service पर क्लिक करना है, okay, okay, हमारी service deploy नहीं भी लगता है, हम इसे एक बार और deploy कर लेते है, so deploy पर क्लिक करना है, and यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक error आ रहा है, and retriever output, and so, अब हम अपने web service को test करेंगे, उसके लिए आपको calculator को select करना है, हम अपने web service को test करेंगे, क्यों proper run हो रहा है या नहीं, so हमें अपने calculator को select करना है, and test web service पर क्लिक करना है, and आप देख सकते हैं, हमारा पास यह हमने जो method दो user से दो number लेने के लिए दो variables बनाए थे, और एक यह get number, okay, so हमें first number 10 देते हैं, and second number 20, so हमें इसका third number, sum मिलना चीए 30, okay, आप देख सकते हैं, हमारा हमें answer मिल चुका है 30, जो है in type का, and हमने दो parameter पास किये थे, in type के 10 and 20, okay, so यह shop request, जो XML based होती है, और यह shop response, okay, so request में हमने दो number पास किये थे अपने web service को, आप देख सकते हैं, num1 10 है, and num2 20, जो कि हमने यहाँ पर declare किया थे, num1 and num2, यह दोनों की value, 10 and 20 पास होई, और हमें response में मिला, उसका addition जो है 30, आप देख सकते हैं, आप 30, okay, so हमारी web service create हो चुकी है, अब हमें एक client बनाना है, जो इस web service को use करेगा, इसके लिए आपको, basically, आप client किसी भी language बना सकते हैं, java.net python, because web services जो होती हो, platform independent होती है, okay, so हम Java में बनाएंगे client को, उसके लिए आपको new project लेना है, web project लेना है, okay, next करना है, and इसे नाम देना है, okay, हमारा client हो गया, and glass piece को select करना है, server हमारा glass PC होगा, and next, कोई framework select नहीं करना है, and finish, so हमारा client का project क्रेट हो गया है, आपको simply open करना है, इसमें हमें 4 folders दिख रहे हैं, web pages, source package, library, and configuration file, okay, so हमें एक web service client क्रेट करना है, calculate, हमने पहले calculator web service में, web service create क्रेट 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 क्या था, but हम एक client बना रहे है, तो हम अपने client के project को select करके, new web service client select करेंगे, client बनाएंगे, because हम client का part, कर रहे होंके, so project में जाके, आपको project का path देना, web service का, और w h dl file पास करना है, है निए इसके बाद आपको फीनिश पे क्लिक करना है अब यह देखिए हमारे पास एक और फोल्डर आगया वेब सर्विस रिफ्रेंस इसके अंदर हमारे लेप सर्विस का का reference आचुका है देखिए गए नंबर यह हमारी कीलिटर विप सरभी से और इसमें हमने जो मैथर बनाई था गए नंबर वह रहा है सब भम हमें कलाइंट से दो नंबर लेने थे एक भी बनाने के लिए मैं एक फॉरम लेव लेटा है कि और एक्सन में बेसिकल हमें उस सवलेट का पास्वलेट का नाम पास करना है जिस पर हम अपने फर्म को सब्मिट करेंगे अभी तक वह सवलेट बना यह बट मैं एक यह तरनाम ते सलय बनाऊंगा इसलिए मैं इसे नाम दे देता हूं केलकुलेटर और हम method get रखेंगे और ओके हमारा form create हो गया अब इसमें हम यूजर से दो number लेंगे so enter number one और हम एक टेक्ष्ट फिल ड्राइब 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 करेंगे अब इसे नाम देंगे TXT1 बिकास्ट यह नाम हम यूज करने वाले अपने करकुलेटर के सब्सक्राइब पर ओके समें इसे नेम देंगे TXT1 और में ब्रेक लाइन अब दूसरा number लेंगे विजर से उसके लिए टेक्ष्ट फिल लेता हूं यहां से इसे में नेम देंगे TXT2 और लाइन ब्रेक लोता हूं अब यह हमें बटन चाहिए तो बटन ड्राइग और लेते हैं इसको मैं नाम दे देता हूं अब हम इसे नाम देदेंगे SUBMIT हैंड हमें क्लिक करना है OK पे क्लिक करना है यह हमारा जी वाइगा पार्ट हो चुगा है अब हम इसे एक बार करका देख लेते हैं कैसा दिखता है हमने रन किया अब देख सकते हैं यहां पर दो टेक्ष्ट फिल क्रेयेट हो गई और एक नाम की सब्सक्राइब ऑपका नाम की सब्सक्राइब नाम के लिए नाम की लिए अपने क्लाइट के फोल्डर में जाईए उसमें सोर्स पैकेज में जाकर पाइब प्रोजेक्ट नहीं होगा और एर आपको एड़ इनफॉर्मेशन टू डिप्लोइमें टूप्र प्रोजेक्ट नहीं होगा और एरर आएगा इसलिए आप देखिए हमारी केल्कुलेटर डॉट जावा नाम के सब्सक्राइब क्लास क्रेट हो गई है अब हम इसमें अपने जो हमने वेब सर्विस में में डॉट क्रेट किया था गेट नमबर उसका रिफ्रेंस यहां पर लाना है तो उसके लिए हम अपन गेट नमबर को कॉल करना है हमारे इस सर्वलेट पर हमें दो वैल्यूस चाहिए जो हमने यूजर से ली थी है स्टेमल पेज पर यहां से दो वैल्यूस ली थी जो उसके लिए हम एक दो इंट वैरियाबल बना लेते हैं नमवन कॉमा नमटू एंड हम इसमें उन्स दोनों जिए को स्टोर करेंगे तो नम्मन इस उकल टू टू वेस्ट वैज़ गेट पैरामेटर अचैनल पास करना है तो बेसिकली मेरे टी एस्टी एंट क्यों पास किया वास्ट में हमारे एस्टेमल पेज़ के फॉर्स टेक्स प्रिल का डेटा एकसेस कर रहे है तो जो यूजर फर्स लेंटर करेगा वह मारे ने बारे वैर्यवल में स्टोर हो जाएक बिकोस्ट जोमारा पडेमिटर में थी यह पीट या करना होगा इंटी Guess दॉट पार सेंट ओके अगर यह हो गया हमें सेकेंड वेरियबल के लिए भी करना है वह मैं इसे कॉपी कर लेता हूं और यहां पर पेस्ट कर देता हूं और टी एक्सटी टू के लिए है एंड वेरियबल है नम टू तो हमारे पास दोनों वैलियू साथ चुकिये जो हमें में पास करनी है तो हम अपनी मेथट को यहां पर सिंप्ली कॉल कर लेते हैं बॉडी में तो यहां पर हमारे मेथट का नाम है यह नमबर एंड हमने इसमें दो परामिटर पास के नम और नम टू नम और हमारा यह नम और है एंड नम टू यह नम टू ओके तो हमारे वेब सर्विस क्रेट हो चुगा क्लाइंट पार्ट भी कंप्लीट हो गया अब अपने प्रोजेक को कर लेते हैं अब देख सकते हैं आप हमारा प्रोजेक क्लीन बिल्ड हो रहा है और यह बिल्ड सक्सेस्फूल हो चुका है अब क्लाइंट पार्ट को रन करेंगे समय क्लाइंट पार्ट के वेपेज़े में जाकर यह ऑंने इंडेक्स.html का पीज बनाया था हुसे रन करना है सबढ़ने अपनी सर्विस को रण किया और हमें इसमें दोनों टेक्वीड में दो वैल्यक्वेली 1 सेख़ूल करनी है तो आप देख सकते हैं 2010 and 2030 होता है तो हमें आउटपुट आ चुगा है हमारा क्लाइंट पार्ट भी कंप्लीट हो चुगा है तो आपको आपको आज कर वीडियो समझ में आयोगा अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर पूछिए मिलते हैं ने